ओम शांति। 22 अक्टूबर 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, अभी तुम्हें दिव्य दृष्टि मिली है। तुम जानते हो यह दुनिया पुरानी खत्म होनी है, इसलिए इससे ममत्व मिटा देना है, पूरा पूरा बलि चढ़ना है। बाबा कहते, मीठे बच्चे, अभी तुम्हें दिव्य दृष्टि मिली है, तुम जानते हो यह पुरानी दुनिया खत्म होनी है, इसलिए इससे ममत्व निकाल देना है, पूरा पूरा बलि चढ़ना है। अर्थात स्वयं भगवान निराकार पिता परमात्मा शिव इस संगम युग पर, इस भारत भूमि पर आते हैं। ब्रह्मा तन का आधार लेकर हम बच्चों को नया मरजीवा ब्राह्मण जन्म देते। बाबा कहते, अब पुरानी दुनिया का विनाश हुआ के हुआ। अर्थात बाबा कहते, अब तुम्हारा यह अंतिम जन्म है, अब पुरानी दुनिया खत्म होनी है, इसलिए तुम्हें पुरानी दुनिया से, पुरानी देह से, पुराने संबंधों से, सुख सुविधा के साधनों से ममत्व निकाल देना है। एक बाप को ही अपना सब कुछ समझना है। बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़ना है। जो बच्चे जितना जितना बलि चढ़ते उतना उतना अविनाशी बनते जाते। तो बाबा कहते, अब तक जो इन आंखों से देखा, इन कानों से सुना, उसे भूल जाओ। अब तुम बच्चों को दिव्य दृष्टि अर्थात ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, जिसके आधार पर तुम यह जान गए हो कि पुरानी दुनिया विनाश हुई पड़ी है और नया विश्व बनेगा। शिव बाबा हमको नया राज्य भाग्य देने के लिए आए हैं। हम सतयुग में जाकर महाराजा महारानी बनेंगे। तो बाबा कहते, अब इस पुरानी पतित दुनिया से, पुरानी देह से, देह के संबंध से, कर्मों के बंधन से, सुख सुविधा के साधनों से ममत्व निकाल दो। अर्थात बुद्धि एक बाप पर एकाग्र कर दो। बाबा की याद की लगन में मगन रहो। बाबा जो ज्ञान सुनाते हैं उस ज्ञान का मनन चिंतन करो, क्योंकि अमरनाथ बाप हैं। अमर कथा सुनाकर हम बच्चों को अमर लोक में ले जाने के लिए आए हैं। तो बाबा कहते, अभी तुम फूल बन रहे हो, तुम किसी को कांटा नहीं चुभाते।
एक बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़कर अपना सब कुछ अविनाशी कर लेते हो। प्रश्न किया बाबा ने, जो अविनाशी बाप पर पूरा बलि चढ़े। बाबा कहते, जो बच, जो अविनाशी बाप पर पूरा बलि चढ़े हुए बच्चे हैं, उनकी निशानी क्या होगी? जो अविनाशी बाप पर पूरा बलि चढ़े हुए बच्चे हैं, उनकी निशानी क्या होगी? उत्तर में बाबा समझाते, वह अपना पैसा आदि फालतू खर्च नहीं करेंगे। भक्ति मार्ग में दीपावली आदि पर कितना बारूद जलाते हैं, अल्पकाल की खुशी मनाते हैं। तुम जानते हो यह सब waste of time, waste of money, waste of energy है। यहाँ तुम्हें ऐसी खुशियाँ नहीं मनानी है, क्योंकि तुम तो वनवास में हो। तुम्हें इन कांटों की दुनिया से फूलों की दुनिया में जाना है। अर्थात बाबा आए, हम बच्चों को ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया, जिसके आधार पर बाबा ने हमें आदि मध्य अंत की नॉलेज समझा दी। तो बाबा कहते, अभी यह जो दिवाली मनाते हैं यह दिवाली नहीं है। तुम बच्चे जान गए हो सच्ची दिवाली है सतयुग में। वहां सबके दीवे जले होते हैं। यहाँ आज दिया जलाते कल बुझ जाता है। आज खुशियां मनाते, बारूद जलाते, पटाखे फोड़ते, कल फिर दुखी हो जाते। तो बाबा कहते, यह है अल्पकाल की खुशी, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, धन वेस्ट नहीं करना है और शक्तियों को भी वेस्ट नहीं करना है। तुम बच्चे जान गए हो नई दुनिया आने वाली है, तो बाबा पर पूरा पूरा बलि चढ़कर क्यों ना अपना सब कुछ सफल कर दें। यहाँ तो फजूल खर्चा बहुत है। दान पुण्य करने से भी बाबा कहते अल्पकाल का फल मिलता है। तुम जानते हो हम अविनाशी बाप पर बलि चढ़े हैं, तो हमारा सब कुछ अविनाशी बन जाता है। पुराना शरीर छोड़ नया ले लेते हैं। तुम बच्चों ने मोहजीत राजा की कथा तो सुनी है ना? यह कहानी सतयुग के लिए नहीं है, क्योंकि वहां अकाले मृत्यु नहीं होता। यहाँ सिर्फ मिसाल देने के लिए कहानी बनाई है कि उस समय सब नष्टो मोहा मोहजीत रहते हैं। शरीर सहित पुरानी दुनिया से ममत्व मिटाना है, क्योंकि तुम नई दुनिया में जा रहे हो। पुरानी दुनिया के साथ किसका ममत्व होता है क्या? इसको बेहद का संन्यास कहा जाता है। गीत सुनाया बाबा ने, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया, जहां तो जहां आसमां पा लिया। बाबा कहते जिन्होंने यह गीत बनाया वे इसका अर्थ नहीं समझते। अभी तुम बच्चों ने गीत का अर्थ समझा, अब तुम बच्चों ने बाप को पाया है तो तुमको बाप मदद देते हैं। पांच विकारों को जीतने की, अर्थात माया पर जीत पहन जगत जीत बनने की। जगत सारी दुनिया को कहा जाता है। बाबा कहते बच्चे जानते हैं हम सारे जगत के मालिक बनते हैं। बनाने वाला एक पिता परमात्मा शिव जो अभी आया है और हम बच्चों को विश्व का मालिक बना रहा है। बाबा कहते अभी तुम बच्चे जान गए हो कि हमको दिवाली की खुशी नहीं होती क्योंकि हम वनवास में हैं। हम पीहर घर से ससुराल घर जाते हैं। बाबा ने कहला भेजा था, 108 चत्ती वाला कपड़ा पहनो तो देह अभिमान टूट जाए। इस समय तुम कांटों की दुनिया से फूलों की दुनिया में जा रहे हो। कहते हैं पढ़ेंगे लिखेंगे होंगे ना बाप। बाबा कहते हैं मैं तुमको नर से नारायण बनाता हूँ तो पुरुषार्थ ऊंच करना है। जब मैं पढ़ाता हूँ तो क्यों नहीं पद? बाबा कहते क्यों पद खराब करते हो? मात पिता को क्यों फॉलो नहीं करते हो? बाबा ने साक्षात्कार भी कराया है कि जो अच्छी तरह पढ़ेंगे वह डिनास्टी में आएंगे। बाबा कहते तुम जानते हो हम पढ़ रहे हैं स्वर्ग का मालिक बनने के लिए। अभी अमरनाथ बाबा हमको अमर कथा सुनाकर अमर बनाते हैं। तो बाबा कहते अभी तुम फूल बनते हो, एक दो को कांटा नहीं लगाना है। यहाँ तो काम कटारी है, एक दो को कांटा लगाते हैं। तो तुम बच्चे अभी समझ गए हो कि बाबा हमको ज्ञान चिता पर बैठकर गोरा बनाकर अपने साथ ले जाते हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं ध्यानी से ज्ञानी मुझे प्रिय है। ध्यान में माया प्रवेश करती है, ज्ञान में माया नहीं आती। जो नोधा भक्ति करते हैं उनको बाप साक्षात्कार कराते हैं। यहाँ कोई नोधा भक्ति नहीं की जाती। छोटी छोटी बच्चियों को साक्षात्कार हो जाता है। यहाँ तो कहा जाता है अगर ध्यान की आदत पड़ गई तो पढ़ाई नहीं पढ़ सकते।
शुरू में कितना ध्यान के प्रोग्राम ले आते थे, परंतु आज है नहीं। तो बाबा कहते, ज्ञानी तू आत्मा को किसी बात में संशय नहीं आता। संशय आया, पढ़ाई छोड़ी, गोया बाप को छोड़ा। बाबा कहते हैं, अष्टावक्र गीता में लिखा है, सेकंड में जीवन मुक्ति मिली, लेकिन कैसे यह नहीं जानते। आदि सनातन देवी देवता धर्म बहुत सुख देने वाला है, जबकि राजाई मिल रही है, तो फिर हम क्यों ना श्रीमत पर चलें, क्यों ना कमल फूल समान बने। बाबा कहते, तुम ब्राह्मण हो ना, तो शंख चक्र गदा पदम तुम्हारे पास है। बाबा कहते, इतने ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं, तो ब्रह्मा बाप हुआ, बाप से वर्षा ही मिलेगा। बाप कहते हैं मुझे याद करो तो मध्याजी भव। बाप धंधे की मना नहीं करते। बाबा कहते हैं कि धंधा भल करो, परंतु बाबा को याद करो, क्योंकि उनसे वर्षा मिलता है। यह भीति है ना, और जगह भीति नहीं होती। स्कूल में भी भीति होती है। तभी कहते हैं कि student life is the best. यह बेहद की पढ़ाई है। बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी को तुम बच्चे अब जान गए हो। स्कूल में जाकर बताओ कि बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी क्या है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, अपने ऑक्यूपेशन की स्मृति से सेवा का फल और बल प्राप्त करने वाले विश्व कल्याणकारी भाव। अपने ऑक्यूपेशन की स्मृति से सेवा का फल और बल प्राप्त करने वाले विश्व कल्याणकारी भाव, अर्थात शिव विश्व कल्याणकारी पिता परमात्मा की हम संतानें हैं। हम मास्टर विश्व कल्याणकारी बनते हैं, इसीलिए शिव पिता परमात्मा के साथ शालिग्राम के रूप में हम बच्चों की भी पूजा होती है। तो बाबा कहते, अब अपने ऑक्यूपेशन अर्थात अपने धंधे को स्मृति में रखो। जो तुम्हारे पिता का धंधा है वही तुम बच्चों का धंधा है। तो सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना शुभ कामना रखना, सर्व के प्रति शुभ चिंतन चलाना, सर्व के कल्याण की भावना जब होती है तो बाबा कहते भावना का भाड़ा मिलता है। ऐसे ही तुम बच्चे जब सेवा की भावना रखते हो तो उसका फल और बल दोनों प्राप्त होता है, जिसके आधार पर तुम संपन्न बनते हो, संपूर्ण बनते हो और विश्व कल्याण के निमित्त बनते हो। जिसके लिए बाबा कहते कोई भी काम करते अपना ऑक्यूपेशन नहीं भूलो। जैसे पांडवों ने गुप्त बेस में नौकरी की लेकिन नशा विजय का था, ऐसे आप भल गवर्नमेंट सर्वेंट हो, नौकरी करते हो, लेकिन नशा रहे कि मैं विश्व कल्याणकारी हूं, तो इस स्मृति से स्वतः समर्थ रहेंगे और सेवा भाव होने के कारण सेवा का फल और बल मिलता रहेगा। गाया हुआ है, भावना का फल मिलता है, तो आपकी सेवा भावना अनेक आत्माओं को शांति और शक्ति का फल देती है। तो इस ब्राह्मण जीवन का गायन है कि देने में ही लेना समाया हुआ है। तो जितना जितना तुम बच्चे सर्व आत्माओं को देते जाते हो, उतना उतना तुम्हें प्राप्ति होती जाती है, तुम संपन्न संपूर्ण बनकर विश्व कल्याणकारी बन जाते हो। स्लोगन में बाबा कहते, गॉडली स्टूडेंट स्वरूप सदा स्मृति में रहे तो माया आ नहीं सकती। गॉडली स्टूडेंट स्वरूप सदा स्मृति में रहे तो माया आ नहीं सकती। अर्थात स्वयं भगवान हमें पढ़ाने वाला है। हम जब यह स्मृति रखते तो बाबा के महावाक्य सदा मन और बुद्धि में मनन चिंतन चलते रहते। एक बाबा की याद होती तो जो बच्चे बाबा की छत्र छाया में रहते, अपने मन बुद्धि को बाबा के ज्ञान पर, सेवा पर बिजी रखते, ऐसे बच्चों के पास माया आ नहीं सकती। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।